आज जब हम गणतंत्र दिवस मनाने जा रहे हैं तो संविधान के उद्देश्यों को सफल बनाने के लिए एक संकल्प लें कि हम आने वाले दिनों में अपनी शक, पूरी शक्ति लगा करके जो है शक्ति के स्रोतों का बंटवारा वेरियस सोशल ग्रुप और उनकी महिलाओं के मध्य करेंगे। ऐसा यदि कर पाते हैं तो जो भारत का संविधान जो है दुनिया के सबसे चुनिंदा संविधानों में एक होता है। तो है आमतौर पर धारणा है कि बाबा साहब को दलितों का नेता कहा जाता है, लेकिन मैं आपको बतलाऊं कि दुनिया में थोड़ी सी जो नेता हुए जिनको आप विश्व नेता कह सकते हैं, उसमें एक कार्ल मार्क्स थे और दूसरे डॉक्टर अंबेडकर। मुझे कहने में कोई संकोच नहीं कि तीसरा ऐसा कोई व्यक्ति नहीं दिखाई पड़ता है जो इनकी पंक्ति में खड़ा हो सके। तो डॉक्टर अंबेडकर दलितों के नेता नहीं, वो विश्व नेता थे। विश्व नेता कैसे बने?
आप देख रहे हैं Samyak India TV. जय भीम साथियों, Samyak India TV में आप सभी का स्वागत है। और आज हम गणतंत्र दिवस मना रहे हैं, तिहत्तरवां गणतंत्र दिवस हम लोग मना रहे हैं। और संविधान लागू हो चुका था 1950 को, और गणतंत्र दिवस की वजह से आज हम लोग अपनी जीवन को अच्छे से जी पा रहे हैं। क्या संविधान के उद्देश्यों की पूर्ति आज तक हो पाई है पूरे तरीके से, या संविधान पूरे तरीके से लागू हो पाया है इस देश में? आज जानेंगे। एक किताब मेरे हाथ में है, मैं दिखाना चाहूंगा। ये जो किताब है, कैसे हो संविधान के उद्देश्यों की पूर्ति, जो वरिष्ठ साहित्यकार हैं हमारे साथ आज हम लखनऊ में मौजूद हैं, एच एल दुसाध जी, उनकी ये किताब है। और आज हम उनसे जानेंगे क्या पूरे तरीके से जो संविधान के उद्देश्यों की पूर्ति हो पाई है इस देश में। मैं स्वागत करता हूं एच एल दुसाध जी का। सर, स्वागत है हमारे चैनल।
थैंक यू. सबसे पहले तो गणतंत्र दिवस के अवसर पर मैं आपके चैनल के जो नियमित श्रोता हैं उनको कोटि-कोटि बधाई देना चाहता हूँ।
जी सर, अ, जैसे कि आज हम अ, दर्शकों को बताना चाहेंगे कि बहुत ही समय से इन्होंने बहुत सारी अनगिनत पुस्तकें लिखी हैं, बड़े-बड़े अखबारों में इनके आर्टिकल छपे हैं, संपादकीय छपे हैं। तो आज हम इनसे जानेंगे और आपसे रूबरू कराएंगे। आ, सर, ये जो आपकी बुक है, कैसे हो संविधान के उद्देश्यों की पूर्ति, इसके बारे में आप बताएं, और आज 26 जनवरी है उसके बारे में भी आज बताएं।
ये जो आपके हाथ में किताब हमने दी है, कैसे वह संविधान के उद्देश्यों की पूर्ति, इस पुस्तक के पीछे एक ऐतिहासिक कारण है। 26 नवंबर 1950 को आमतौर पर हम लोग जो है संविधान दिवस मनाते रहे हैं, लेकिन 2015 में उन्होंने बाकायदे इस दिवस को जो है संविधान दिवस के रूप में घोषित कर दिया 26 नवंबर को। इतना ही नहीं, 26 नवंबर को संविधान दिवस के रूप में घोषित करने के बाद से उन्होंने पार्लियामेंट पर इस पर लंबा चर्चा चलाया और देश की तमाम जो प्रमुख राजनीतिक हस्तियां हैं उन्होंने संविधान पर अपनी अपनी राय रखी।
तो उनकी, मुझे लगा कि उनकी राय को जो है लोगों के बीच में जाना चाहिए और इसके आईने में जो है हमारे संविधान का उद्देश्य क्या था और हम अपने उद्देश्यों को अचीव करने में कितना सफल हो सके, ये जनता तक जो है संदेश जाना चाहिए। तो इसीलिए हमने ये किताब लिखी, कैसे हो संविधान के उद्देश्यों की पूर्ति। बात जब संविधान की छिड़ रही है तो यहाँ पर सबसे पहले जो है बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की एक ऐतिहासिक चेतावनी की तरफ मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा। इसके लिए उन्होंने राष्ट्र के जो योजनाकार हैं, राष्ट्र के जो शासक हैं, उनको चेतावनी देते हुए कहा था कि हमें निकट भविष्य के मध्य जो है ये जो विषमता है, आर्थिक और सामाजिक विषमता, इसका खात्मा कर लेना होगा, नहीं तो विषमता से पीड़ित जनता जो है डेमोक्रेसी के ढांचे को डिस्ट्रॉय कर सकती है। भारी अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आज़ाद भारत के शासक जो है इस दिशा में सार्थक प्रयास नहीं किए। अर्थात बाबा साहब ने जो चाहा था कि जल्द से जल्द आर्थिक और सामाजिक गैर बराबरी का खात्मा हो, ये सपना उनका जो है अधूरा रह गया। इस सिलसिले में मैं आपको बतलाना चाहूँगा कि जिस संविधान की हम इतनी दुहाई देते हैं, विशेष करके वंचित वर्गों के लोग तो संविधान में ही अपना सब कुछ देखते हैं। उनका मानना है कि अगर संविधान नहीं रहेगा तो फिर जो है हम अधिकार विहीन हो जाएंगे। तो यहाँ पर हमें ध्यान देना है कि संविधान में ऐसी क्या बात है कि लोग इसके प्रति इतनी श्रद्धाशील हैं। ये जानने के लिए आपको जो है संविधान का जो पहला ही भाग है, पलटने के साथ ही आपको दिखाई पड़ेगा प्रियाम्बुल, संविधान की उद्देशिका। इसके शुरुआती पेज पे लिखा है कि भारत का समाज लोगों को, इस देश के लोगों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय सुलभ कराएगा। ये संविधान का प्रियम्बुल है। संविधान की पूरी जो किताब है इन तीन बातों के लिए ही बनाई गई है कि इसके द्वारा ये जो लक्ष्य पाया जा सके। लेकिन भारी अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि संविधान का जो ये उद्देश्य है इसे पूरा करने में हमारे शासक वर्ग जो है उतने सफल नहीं हो पाए। नतीजा है कि इस देश में जिस बात से बाबा साहब ने चेताया था कि आर्थिक और सामाजिक गैर बराबरी का खात्मा हो जाना चाहिए, उस आर्थिक और सामाजिक गैर बराबरी का कोई और छोर ही नहीं है। अभी सत्रह जनवरी को वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की तरफ से ऑक्सफाम की report आई है। ये report काफ़ी चर्चा का विषय बनी है। इस report से पता चलता है कि जो टॉप के टेन परसेंट आबादी है उसके हाथ में पैंतालीस परसेंट वेल्थ चला गया है। वहीं नीचे की जो पचास परसेंट आबादी है वो सिर्फ छः परसेंट वेल्थ पर जो है अपना गुजर बसर करने के लिए अभिशप्त है।
इसके पहले 2015 में क्रेडिट सुइसे की report आई थी। उस report ने बतलाया कि जो वेल्थ पैदा हो रहा है हर साल, उसमें जो है टॉप की जो एक परसेंट आबादी है उसके हाथ में तिहत्तर परसेंट वेल्थ चला जा रहा है। इससे बड़ी भयंकर जो है विषमता की स्थिति सृष्टि हो रही है और यदि हम इस सृष्टि को, इस विषमता को खात्मा नहीं करेंगे तो आने वाले दिनों में इस देश को जो है भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है। आप लोगों को पता होगा, आजकल चर्चा नहीं हो रही, लेकिन पिछले आठ दस साल पहले जो है चर्चा थी कि 200 से अधिक जिले आपके नक्सलवाद के चपेट में आ चुके हैं। मैं आपको बतलाना चाहूँगा कि 2009 में जो है माओवादी एक नेता ने दावा किया था कि 2025 तक हम भारत के जो संविधान का जो लोकतंत्र का मंदिर है इस पर कब्जा जमा लेंगे। तो यदि एक वंचित तबके की तरफ से ये आवाज़ उठती है कि 2050 तक हम लोकतंत्र के मंदिर पर कब्जा जमा लेंगे, इसका मतलब ये है कि आपका संविधान जो है लोगों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय सुलभ कराने में पूरी तरीके से व्यर्थ रहा है।
तो बाबा साहब ने सर इस पे कहा भी था कि संविधान कितना भी अच्छा हो और उसको लागू करने वाले अगर सही नहीं है तो वो संविधान व्यर्थ है।
बिल्कुल बिल्कुल, आपने बड़ी महत्वपूर्ण, बाबा साहब का जो लंबा सा उस दिन जो लेक्चर हुआ था, उस लेक्चर में उन्होंने ये कहा था कि संविधान जितना भी अच्छा क्यों न हो, यदि उसे लागू करने वाले सही नहीं है तो अच्छा से अच्छा संविधान भी व्यर्थ हो सकता है, और संविधान लागू करने वालों की नीयत अगर सही हो तो एक साधारण संविधान भी असाधारण काम कर सकता है। दुर्भाग्य ये रहा कि जिनके हाथ में इस देश की सत्ता है, जो आज़ाद भारत में जो है जिनके हाथ में सत्ता की बागडोर रही, वो सामान्यतया इस देश के सुविधा भोगी वर्ग से रहे, इस देश के जन्मजात सुविधा भोगी वर्ग के सदस्य रहे, जिनको वर्ण व्यवस्था के तहत जो है तमाम सुविधाएं मिली हुई थी। जिस वर्ण व्यवस्था की बात हम करते हैं, उस वर्ण व्यवस्था क्या है? वो वर्ण व्यवस्था बेसिकली जो है संपदा और संसाधनों के बंटवारे की व्यवस्था रही, शक्ति के स्रोतों के बंटवारे की व्यवस्था रही। शक्ति के स्रोतों पर अपनी राय रखते हुए बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर ने कहा है कि समाज में शक्ति के चार स्रोत होते हैं, आर्थिक, राजनीतिक, शैक्षिक और धार्मिक। ये चारों शक्ति के स्रोत जो है वर्ण व्यवस्था के तहत इस देश के सवर्णों को वितरित किए गए। बहुजनों की स्थिति को लेकर के यदि आप चिंतित हैं, जिसके लिए बाबा साहब ने जो इतनी लड़ाई करके संविधान बनाया और संविधान के उद्देश्यों में सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय का प्रोविजन दिया, उसका मकसद यही था कि देश की बहुसंख्य आबादी जो है संविधान के द्वारा लाभान्वित हो और जो है भारत में समतामूलक समाज कायम हो तथा शक्ति के स्रोतों में इनका हिस्सेदारी हो।
हिस्सेदारी
लेकिन ऐसा इसलिए नहीं पा, हो पाया कि जिनके हाथ में भारत के सत्ता की बागडोर थी, उन्होंने अपने स्ववर्णी हित में, अपने स्वजाति और स्ववर्ण के हित में जो है संविधान के उद्देश्यों को व्यर्थ करके रख दिया।
इग्नोर कर
अर्थात जो है उन्होंने जो है इनको आ, कह सकते हैं कि वंचितों के हाथ में ऐसा कुछ नहीं दिया जिससे शक्ति के जो संविधान के उद्देश्यों की पूर्ति हो।
और सर ये भी है कि जैसे बाबा साहब को सिर्फ दलितों का नेता ही बता दिया गया है और जितनी भी आपने देखी होगी, हम भी बचपन से देखते हैं छब्बीस जनवरी या गणतंत्र दिवस की जो भी परेड होती है तो वो बाबा साहब को नदारत दिखाया जाता है, वहाँ पे बाबा साहब की चर्चा नहीं होती है।
ना, ये तो जो है आमतौर पर धारणा है कि बाबा साहब को दलितों का नेता कहा जाता है, लेकिन मैं आपको बतलाऊं कि दुनिया में थोड़ी सी जो नेता हुए जिनको आप विश्व नेता कह सकते हैं, उसमें एक कार्ल मार्क्स थे और दूसरे डॉक्टर अंबेडकर। मुझे कहने में कोई संकोच नहीं कि तीसरा ऐसा कोई व्यक्ति नहीं दिखाई पड़ता है जो इनकी पंक्ति में खड़ा हो सके। तो डॉक्टर अंबेडकर दलितों के नेता नहीं, वो विश्व नेता थे। विश्व नेता कैसे बने? जिस डॉक्टर अंबेडकर की जो है चर्चा सारी दुनिया में होती है, भारत में कम, लेकिन आप जानते हैं कि कोलंबिया विश्वविद्यालय में उनकी स्टेचू है। कोलंबिया विश्वविद्यालय ने एक समय घोषित किया था कि वहाँ से जो है लगभग तीन दर्जन जो नोबेल पुरस्कार विजेता निकले हैं, उसमें सबसे ब्रिलियंट विद्यार्थी कोई रहा तो बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर रहे। किस लिए इनको कहा गया? क्या इनका कृतित्व तो है? उनके सारे कामों को लोग जो है सिर्फ दलितों तक सीमित कर देते हैं, लेकिन असल उन्होंने क्या किया कि एक यूनिवर्सल समस्या है जो सारी दुनिया में, जो मैं आपको बतलाऊं कि सारी दुनिया में जो है मानव जाति की सबसे बड़ी समस्या आर्थिक और सामाजिक गैर बराबरी है, जिसके खात्मे का आह्वान बाबा साहब ने 25 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को किया था कि समस्या का खात्मा होना चाहिए। इस समस्या के खात्मे के पहले जानना पड़ेगा कि इसकी उत्पत्ति कैसे होती है। आर्थिक और सामाजिक गैर बराबरी, इसके खात्मे का आह्वान बाबा साहब ने 25 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को किया था। इसकी उत्पत्ति शक्ति के स्रोतों का लोगों के विभिन्न तबकों और उनकी महिलाओं के मध्य असमान बंटवारे से होती है। अब देखें कि सिर्फ भारत ही नहीं, इस हिसाब से जो है दलितों के साथ, ओबीसी के साथ, यहाँ की महिलाओं के साथ समस्या इसलिए पैदा हुई कि इनको शक्ति के जो चार स्रोत है, आर्थिक, राजनीतिक, शैक्षिक और धार्मिक, इसमें शेयर ही नहीं दिया है। इसीलिए जो है दलितों का सशक्तिकरण हुआ, इसीलिए जो है भारत की महिलाएं कमजोर हुई। लेकिन सिर्फ भारत और भारत की महिलाओं के साथ ट्रेजेडी नहीं रही, भारत के दलितों के साथ ही ट्रेजेडी नहीं रही। आप देखें कि सारी दुनिया में जन्मगत कारणों से, एक विशेष नस्ल के समुदाय में जन्म लेने से, एक विशेष जेंडर में जन्म लेने से, एक विशेष क्षेत्र, एक विशेष भाषा में जन्म लेने के कारण जो है सारी दुनिया में जन्म के आधार पर जो है विभिन्न तबकों को शक्ति के स्रोतों से वंचित किया गया है।
मसलन दलितों को जो अगर जो है आर्थिक, राजनीतिक, शैक्षिक और धार्मिक चार शक्ति के स्रोत है, इन स्रोतों से यदि वर्ण व्यवस्था के तहत इनको दूर रखा गया तो उसी तरीके से आप पाए गए कि जिन ब्लैक्स को निग्रो स्लेवरी के तहत अमेरिका में जो है बिल्कुल ह्यूमन कैटल बन के रह जाना पड़ता, उनके साथ भी यही ट्रेजेडी थी।
वही वही चीज, वही स्थिति सर।
तो सारी दुनिया की जितनी भी वंचित कौमें हैं, वंचित कौमें तो ये जनरली लोग दलित पिछड़ों को ही कहते हैं, लेकिन जन्म के आधार पर वंचित कौमों में जो है दलित पिछड़ों के अतिरिक्त सारी दुनिया की महिलाएं हैं। सारी दुनिया के महिलाओं के साथ ट्रेजेडी क्या रही कि मेल डोमिनेटेड सोसाइटी ने, पुरुष सत्तात्मक सत्ता ने महिलाओं को शक्ति के स्रोतों में हिस्सेदारी दिया ही नहीं, इसलिए सारी दुनिया में महिलाएं जो है इंडिपेंडेंट रूप से आर्थिक क्षेत्र में भागीदारी नहीं ले सकती थी, इंडिपेंडेंट रूप से वो राजनीतिक क्षेत्र में उनकी कोई शेयर नहीं था, एजुकेशन सेक्टर से सारी दुनिया की महिलाएं बहिष्कृत रही, धार्मिक सेक्टर से आज भी बहिष्कृत है। बाबा साहब ने जो ये किया, आपका जो रिजर्वेशन की व्यवस्था की, रिजर्वेशन क्या है आपको बतला दूं, सोर्सेज ऑफ पावर से, शक्ति के चार स्रोत हैं, आर्थिक, राजनीतिक, शैक्षिक, तो शक्ति के स्रोतों से जबरन बहिष्कृत किए गए, सोर्सेज ऑफ पावर से फोर्सिबली एक्सक्लूड किए गए लोगों को सोर्सेज ऑफ पावर में कानूनन हिस्सेदारी दिलाना ही जो है ये रिजर्वेशन है। और सारी दुनिया में जन्म के आधार पर वंचित किए गए तबके सिर्फ और सिर्फ राजनीति रिजर्वेशन से लिबरेट हुए हैं। मसलन जो है डॉक्टर अंबेडकर का जो रिजर्वेशन है उसके फलस्वरूप क्या होता है कि दुनिया की जो सबसे जो है मानवेतर प्राणी के रूप में जो गिने जाने वाली आबादी है दलित आदिवासी पिछड़ों का, ये जो है रिजर्वेशन का लाभ पा करके जो है डॉक्टर, इंजीनियर, प्रोफेसर, विधायक, मंत्री इत्यादि बनने लगते हैं। ये मानव जाति के इतिहास का सबसे बड़ा मिराकुल है। भारत में जब इनके साथ ये मिराकुल होता है, दुनिया की सबसे अधिकार विहीन समुदाय के लोग जब है डॉक्टर, इंजीनियर, प्रोफेसर, विधायक, सांसद, मंत्री बनने लगते हैं, ये सारी दुनिया के लिए एक जो एग्जाम्पल होता है। और उसके बाद बीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में जन्म के आधार पर वंचित किए गए तमाम लोगों के सशक्तिकरण का एक अभियान शुरू होता है। 1948 में डब्ल्यू एन ओ में जो है विश्व संयुक्त राष्ट्र संघ में जो है ह्यूमन राइट की अवधारणा की शुरुआत होती है। ह्यूमन राइट के मतलब तमाम व्यक्तियों को जो है उनका अधिकार मिलना चाहिए। ह्यूमन मानवाधिकारों के विकास के बाद से जो है 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में जो भारत में दलित पिछड़ों के हित में जो रिजर्वेशन लागू होता है और इसका चमत्कारिक परिणाम आता है, इसी आइडिया को एडॉप्ट करके सारी दुनिया के लोगों ने जन्म के आधार पर डिप्राइव किए गए अपने अपने लोगों को सशक्त बनाने का अभियान शुरू किया। भारत के इसी रिजर्वेशन को जो है आपका 1960 के दशक में जो अमेरिका में उनका मार्टिन लूथर किंग का जो सिविल राइट मूवमेंट चला, उसके बाद से जो है ब्लैक्स में जो है एक अधिकार चेतना की उत्पत्ति होती है। ब्लैक्स उस समय जो है उनको वोट देने का अधिकार नहीं था, उनमें राजसत्ता की संस्थाओं में भाग नहीं ले सकते थे। इसी तरीके से विभिन्न जो है क्षेत्रों से वो बहिष्कृत थे। लेकिन जब उसके बाद से वो दंगा शुरू करते हैं, अपने अधिकारों के लिए लड़ाई शुरू करते हैं, तो उन्नीस सौ सड़सठ में लिंडन बी जॉनसन वहाँ के अमेरिका के राष्ट्रपति रहे, उन्होंने एक आयोग गठित किया, हिस्ट्री में जिसको कर्नर आयोग कहते हैं। कर्नर आयोग को जिम्मेवारी दी गई अमेरिका के लिंडन बी जॉनसन की तरफ से कि आपको पता लगाओ कि क्या कारण है कि दैलों दंगों के सैलाब उठ रहा है, और जब तक दंगे चलते रहेंगे हम अमेरिका को सबसे पावरफुल स्टेट बनाना चाहते हैं, कंट्री बनाना चाहते हैं, सपना कैसे पूरा होगा। सड़सठ के जुलाई महीने में जो है कर्नर आयोग की report बैठती है और अड़सठ के मार्च महीने में जो उसकी report आती है उसमें बतलाया जाता है कि ये जो वंचित आबादियां हैं इनको तमाम क्षेत्रों से डिप्राइव किया गया है। यदि आप राष्ट्र में शांति चाहते हो, चाहते हो कि दंगे ना हो, अशांति ना हो और देश समृद्धि की तरफ ही हो, तो वंचित लोगों को हिस्सेदारी देनी पड़ेगी, इनको तमाम चीज़ों में, शक्ति के स्रोतों में हिस्सेदारी देनी पड़ेगी। ये जब सुझाव आता है तो लिंडन बी जॉनसन के सामने एक बड़ी समस्या की सृष्टि हो जाती है, क्योंकि इसके पहले दुनिया में ऐसा कोई एग्जाम्पल ही सेट नहीं हुआ था जिसके जरिए जो है जो डिप्राइव किए गए लोग हैं उनको शेयर दिया जा सके। वैसी स्थिति में लिंडन बी जॉनसन का ध्यान जो है भारत की रिजर्वेशन पॉलिसी की तरफ आता है और यहीं की रिजर्वेशन पॉलिसी ले करके वहाँ पर जो है वो अमेरिका में आरक्षण की पद्धति लागू करते हैं, जिसको वहाँ पर डाइवर्सिटी कहा जाता है। डाइवर्सिटी का अर्थ ये था कि जितने भी सामाजिक रेशियल रूप से, नस्ली रूप से समुदाय हैं, उन समुदायों का प्रतिनिधित्व एवरी सेक्टर में झलकना चाहिए और एवरी सेक्टर में झलकाने के लिए उन्होंने रिजर्वेशन की पॉलिसी, भारत की रिजर्वेशन पॉलिसी को एडॉप्ट किया। इसके फलस्वरूप जो वहाँ के ब्लैक्स हैं उनको जो है भारत के लोग जिस तरीके से सरकारी नौकरियों में जॉब पाते हैं, इससे कहीं आगे बढ़ करके नौकरी के अतिरिक्त सप्लाई में, डीलरशिप में, फिल्म में, टीवी में, A to Z all sources of power में उनको हिस्सेदारी मिलने की सिलसिला शुरू होती है। और आज आप देखेंगे कि अमेरिका के अभी जो है इसी नौ जनवरी को गोल्डन ग्लोब्स अवार्ड का रिजल्ट आया, जिसमें बेस्ट एक्टर के तौर पर चुने गए हैं विल स्मिथ, जो ब्लैक्स हैं। और बड़ा आपको अजीब लगेगा कि ये ग्लो गोल्डन ग्लोब्स की जो ये, ये एक्टिंग की कैटेगरी में फाइव बेस्ट का पांच बेहतरीन एक्टरों का जो नामांकन हुआ था उसमें तीन ब्लैक्स थे। ये अमेरिका की रिजर्वेशन पॉलिसी का परिणाम है।
और जिस तरीके से अभी हम लोग जो गणतंत्र दिवस जो तिहत्तर मना रहे हैं, इसके आगे जो है पूरी तरीके से लागू हो, इसके बारे में आप क्या कहेंगे शॉर्ट में?
थोड़ा सा आपका ये ले तो ये जो भारत की रिजर्वेशन पॉलिसी अमेरिका में लागू होती है, उसके बाद वहाँ के जो वंचित तबके हैं, जो ब्लैक्स है, हिस्पैनिक्स है, रेड इंडियंस है, सबको हिस्सेदारी मिलना शुरू होता है। उसी तरीके से महिलाओं को भी वहाँ शक्ति के स्रोतों में उनके संख्या अनुपात में हिस्सेदारी देने की बात शुरू होती है। और इसी आइडिया को जो है कॉपी करती है, न्यूजीलैंड कॉपी करता है, ऑस्ट्रेलिया, मलेशिया, फ्रांस, इंग्लैंड, तमाम दुनिया के सारे देश कॉपी करते हैं। और हर देश में जन्म के आधार पर वंचित किए गए जितने भी तबके हैं वो ताकतवर माने शक्ति के स्रोतों में हिस्सेदारी का सिलसिला शुरू हो जाता है। तो इस तरीके से मैं कहता हूँ कि डॉक्टर अंबेडकर जो थे वो दलित नेता नहीं थे, विश्व नेता थे। और विश्व नेता के रूप में इतना बड़ा काम जो है कार्ल मार्क्स को छोड़ करके और कोई नहीं किया है। तो डॉक्टर अंबेडकर को जो है हमें सैल्यूट करना चाहिए कि वो दलित नेता नहीं है, विश्व नेता है, एक ऐसा नेता जिसकी मिसाल मिलनी जो है मुश्किल है। अब जो है जैसे आपने वो जो जिक्र किया कि कैसे हो संविधान के उद्देश्यों की पूर्ति, तो संविधान में हमने जैसे याद दिलाया कि संविधान की उद्देशिका में उसका जो प्रियम्बुल है उसमें लिखा है कि भारत का संविधान लोगों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय सुलभ कराएगा। ये है उद्देश्य उसका। और ये उस इस उद्देश्य से जो है आपका संविधान भटक गया है, ऐसा कोई रास्ता नहीं दिखाई पड़ रहा है जिससे इस उद्देश्यों की पूर्ति हो सके। अब इसके लिए मेरे ख्याल से एक ही उपाय है जो सारी दुनिया में अपनाया गया, और जैसे मैंने आपको बतलाया कि आर्थिक और सामाजिक गैर बराबरी की उत्पत्ति का कारण क्या है। अब अगर आप संविधान के उद्देश्यों की पूर्ति चाहते हैं तो जितने भी सोर्सेज ऑफ पावर है उसका बंटवारा जो है भारत के विभिन्न सामाजिक समूहों और उनकी महिलाओं के अनुपात में कीजिए। अर्थात भारत के जो सोर्सेज ऑफ पावर है उसमें सामाजिक और लैंगिक विविधता का प्रतिबिंबन कीजिए। क्या है भारत की सामाजिक विविधता? भारत की सामाजिक विविधता जो ये है कि यहाँ के समाज जो है विभिन्न जाति और धार्मिक समूहों से मिलकर के बना है। इसके आधार पर पांच मेजर समाज दिखाई पड़ते हैं। सवर्ण, जिसमें ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य इत्यादि उनका एक ग्रुप आ जाता है और सवर्ण, दूसरा ओबीसी, तीसरा एससी एसटी, चौथा माइनॉरिटीज। ये सारे जो चार जो समूह हैं यही भारत की सामाजिक विविधता है। तो जैसे मैंने कहा कि शक्ति के स्रोतों में सामाजिक और लैंगिक विविधता, इसका मतलब जितने भी सोर्सेज ऑफ पावर हैं, आर्थिक में ऑल अर्निंग एक्टिविटीज, नौकरी से आगे बढ़ के सप्लाई, डीलरशिप, फिल्म, टीवी इत्यादि, ये अर्थोपार्जन की गतिविधियां हैं। तो अर्थोपार्जन की गतिविधियों का बंटवारा जो है भारत के मेजर जो चार सामाजिक समूह, सवर्ण, ओबीसी, एससी, एसटी और माइनॉरिटीज़ के संख्या अनुपात में कीजिए और इन चीज़ों में जो है उनकी महिलाओं को 50 परसेंट अधिकारी दी, अधिक अपने शेयर दीजिए। इसी तरीके से दूसरा जो शक्ति का स्रोत है राजनीतिक, राजनीति की जितनी भी संस्थाएं हैं, आपका ग्राम पंचायत से लेकर के जो है शहरी निकाय है, संसद है, विधानसभा है, मंत्रिमंडल है, इन राज सत्ता की संस्थाओं का बंटवारा जो है भारत के जो मेजर चार सामाजिक समूह हो गए, सवर्ण, ओबीसी, एससी, एसटी और धार्मिक अल्पसंख्यक समुदाय, इनके हिसाब से कीजिए और उसमें आधी हिस्सेदारी जो है उनकी महिलाओं को दीजिए। तो इस तरीके से जब शक्ति के स्रोतों में सामाजिक और लैंगिक विविधता की पॉलिसी बनेगी तब जा कर के आपके जो है संविधान के उद्देश्यों की पूर्ति होगी। बाबा साहब ने जो लिखा है इसमें कि हम भारत के लोगों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय सुलभ कराना चाहते हैं, यह न्याय तभी मिलेगा जब शक्ति के स्रोतों का बंटवारा जो है यहाँ के विभिन्न सामाजिक समूहों और उनकी महिलाओं के संख्या अनुपात में होगा। मेरे ख्याल से आज जब हम गणतंत्र दिवस मनाने जा रहे हैं तो संविधान के उद्देश्यों को सफल बनाने के लिए एक संकल्प लें कि हम आने वाले दिनों में अपनी शक, पूरी शक्ति लगा करके जो है शक्ति के स्रोतों का बंटवारा वेरियस सोशल ग्रुप और उनकी महिलाओं के मध्य करेंगे। ऐसा यदि कर पाते हैं तो जो भारत का संविधान जो है दुनिया के सबसे चुनिंदा संविधानों में एक होता है, इसकी सार्थकता सामने आएगी, वरना ये संविधान व्यर्थ हो चुका है।
बहुत बहुत साधुवाद सर, आपने इतने अच्छे तरीके से हमारे दर्शकों को समझाया है कैसे सार्थकता पूरी होगी संविधान की और किस तरीके से जो सम, जो संविधान के उद्देश्यों की पूर्ति होगी। और जो भी लोग इसको वीडियो को देख रहे हैं, मैं आशा करता हूं कि आप लोग संविधान के उद्देश्यों की पूर्ति के लिए आप सभी लोग अपनी भागीदारी निभाएंगे और अगर सरकार के लोग भी देख रहे हैं तो वो भी अपनी भागीदारी पूरे ईमानदारी से निभाएंगे ताकि संविधान के उद्देश्यों की पूर्ति हो सके। तो आप देखते रहें Samyak India TV, बने रहिए हमारे साथ इसी तरह की एजुकेशनल Videos और नई नई राजनीतिक हो चाहे सामाजिक खबरें हों, उनके लिए बने रहिए। हमारे चैनल को अगर आप सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने अमूल्य कमेंट हमारे चैनल पे ज़रूर दें और इसी तरीके से बने रहें। जय भीम।